Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग दांतों को चमकाने वाली और दांतों से पीलेपन को ख़त्म करने वाली रेमेडी लेकर आई हूँ। ये रेमेडी बहुत ही चमत्कारी है। एक ही बार के यूज़ से सालों पुरानी दांतों पे जमी मैल और पीली परत को हटाकर बिल्कुल सफ़ेद और चमकीले मोतियों जैसे आपके दांतों को बना देगी। आपके मुंह की बदबू को, दुर्गंध को, आपके दांतों में अगर कीड़ा लग गया है तो उसे आपके दांतों को साफ़ करेगी। ये आपके दांतों के दर्द को ठीक करेगी। मसूड़ों में सूजन है तो उसे भी दूर करेगी और दांतों के पीलेपन की परत को बिल्कुल साफ़ कर देगी। इसको बिल्कुल बनाना भी आसान है और यूज़ करना भी बिल्कुल आसान है। सभी इंग्रेडिएंट आपके किचन में ही आपको आराम से मिल जाएंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं इस रेमेडी को हम कैसे बनाएंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए लहसुन यानी कि गार्लिक। तो यहाँ पे हमें लहसुन की दो कली लेनी है और उसको हम एक ग्रेटर लेंगे और एक बाउल में उसको ग्रेट कर लेंगे। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट बहुत ही भरपूर मात्रा में होते हैं जो कि हमारे दांतों के इफ़ेक्टेड एरिया में, जैसे जहाँ दांतों में दर्द हो रहा है या कमज़ोर दांत हैं या दांतों से मसूड़ों से हमारे खून निकल रहा है, तो इसको लगाने से हमारे दांतों के दर्द में और इस प्रॉब्लम में भी बहुत आराम मिलता है। और हमारे दांतों पे अगर दाग धब्बे हैं, पीलेपन की परत है, उसे ये हटाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। सेकंड इंग्रेडिएंट हम लेंगे बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा, जो हम घर में काम में लेते हैं ना, कुकिंग वगैरह में, वही हमें लेना है। इसको सोडियम कार्बोनेट भी कहा जाता है। वन टीस्पून बेकिंग सोडा लेंगे हम और इसके साथ इसमें ऐड कर देंगे। बेकिंग सोडा हमारे दांतों के दाग धब्बों को ख़त्म करता है, दांतों को सफ़ेद करता है और दांतों को मजबूत बनाता है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम नींबू। वन टीस्पून नींबू का रस हम इसमें ऐड कर देंगे। नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और नींबू में साइट्रिक एसिड होता है जो नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है। ये हमारे दांतों से पीलेपन को दूर करता है, दाग धब्बे ख़त्म करता है और दांतों को सफ़ेद बनाता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम one teaspoon Colgate paste. Colgate का ये पेस्ट हमारे दांतों पे चमक लेके आता है, हमारे दांतों को वाइट बनाता है, मोतियों जैसा सफ़ेद करता है और हमारे दांतों से जो पीलेपन की जो परत होती है उस पर चढ़ी हुई उसे हटाता है। अब सभी इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Tooth Paste, नींबू और बेकिंग सोडा जब आपस में मिलता है तो ये रिएक्ट करता है और एक ब्लीच का काम करता है और ये हमारे दांतों से पीलेपन की परत को रिमूव करता है, हटाता है। कितनी भी जिद्दी से जिद्दी आपके पीलेपन की परत दांतों पे चढ़ी है उसे ये दूर करता है और पीलेपन की जिद्दी से जिद्दी परत को हटाकर फेंकता है और मुंह की बदबू को ख़त्म करता है। गाइज़, ये रेमेडी आपके दांतों पे बहुत ही अमेजिंग वर्क करेगी। आपके दांत कमज़ोर है, आपके दांतों में दर्द है या आपके दांतों पे कीड़ा लगा है, मसूड़ों में सूजन है, मसूड़ों से दांतों से खून बह रहा है, तो ये रेमेडी आप यूज़ करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा इससे फ़ायदा मिलेगा।
आपके दांतों के सारे बैक्टीरिया ख़त्म हो जाएंगे, आपके दांत एकदम मजबूत हो जाएंगे, सफ़ेद हो जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा चमकने लगेंगे। तो यहाँ पे हमारी रेमेडी बन के तैयार है। बस अब हमें इसे यूज़ कैसे करना है ये हम देख लेते हैं। तो हमें एक टूथब्रश लेना है और इस रेमेडी को उस पर लगाना है और अपने दांतों पे इसे पाँच मिनट तक मसाज करनी है। बस इस तरह से दांतों पे आपको इस पेस्ट को लगाना है और ब्रश से रब करते जाना है। पाँच मिनट तक आपको बराबर अच्छी तरह से अपने दांतों पे ऊपर नीचे अंदर सब साइड में इसको आपको रब करना है और फिर आपको दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। दो मिनट बाद में आपको अपने दांतों को साफ़ कर लेना है, कुल्ला कर लेना है। तो बस इस तरह से इस प्रोसेस को आपको दिन में दो बार करना है। एक बार आपको सोने से पहले रात को करना है और एक बार आपको सुबह मॉर्निंग में करना है। फर्स्ट यूज़ में ही गाइज आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। आप खुद देखकर हैरान हो जाएंगे। आपके दांतों पे बहुत ही मैजिकल वर्क करेगी ये रेमेडी। आपके दांत एकदम मोतियों की तरह सफ़ेद हो जाएंगे और चमकने लगेंगे। I hope आपको ये रेमेडी पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाइए ताकि मेरी यूट्यूब फैमिली और बड़ी होती चली जाए। मैं मिलती हूँ एक नेक्स्ट और अमेजिंग रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।